वाइबरेंट e-learning के इस ओनलाइन डिजिटल प्लेटफोरम पर आपका फिर से स्वागत है एक बार आप सभी सेशन को लाइक शेर जुरूर करें और यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जुरूर कर ले हमारी जो कि आने वाले जो एक्जाम सोते हैं उनमें जो क्यूसन है ना वो सी टाइब से पूछे जाते हैं तो जितने आप कि इसन सोल करोगे उतने ही आपके याद होते जाएंगे इसलिए जो क्लासिज यह काफी पॉटेंट और यह तो इसलिए आप जुड़े रहें और साथ में इसलिए उनमें तो इसलिए गया तो मॉसाली पठ्टनम की बात करते हैं तो तो ये दरसल बारत में पहला legal factory थी, पहला वैदानी कार खाना था, जो अंग्रेजों ने स्थापित किया था 1611 में, फोर्ट विलियम जो किल्ला है उसका निर्मान करवाया गया था, जोब चारनोक के द्वारा, जब इसने कलकत्ता बसाया था 1609 में, फोर्ट सेंड जोर्ज है इसका निर्मान 1649 से 41 में करवाया गया, फ्रांसिश डे के द्वारा किसने करवाया था भी, फ्रांसिश डे ने इसका निर्मान करवाया था, और इसका निर्मान मदरास में करवाया गया था, कहां पे भी मदरास में, यानि मदरास में इसका निर्मान हुआ था, और ये पहल किला माना साता है जो अंगरेजों ने स्थापित किया था तो इसलिए इस क्यूशन का सही जो आंसर है वो कौन सा रहेगा भी ए रहेगा यानि सेंट जोर्ज फोर्ट है न यह सबसे पहला किला था जो कंपनी के दवारा बनवाया गए तलते एक्ष क्यूसन टिपो सिल्टान वोस ओल्सो काल दे लाइन ओफ टिपो सिल्टान को कहां का सेर काज आता था मैसूर का कहते हैं दिल्ली का कहते हैं आगरा का कहते हैं गौालियर का कहते हैं तो बताएए क्या रहेगा इसका सही आंसर दरसल क्या था कि मैसूर है ना एक बड़ा और बाद में संगर्स हुआ था टिपू सुल्तान के साथ। क्योंकि मैसूर के थे अंगरे जों से काफी संगर्स किया था इन्होंने और इसलिए इन्हें मैसूर के सेर के नाम से जाना गया। तो सही आंसर इसमें कौन सा रहेगा भी ए रहेगा इन्हें मैसूर का सेर कहा जाता था टिपू सुल्तान को। नेक्स्ट कुस्टन है कि इन विच बैटल डिड लोर्ड कलाईव डिफीट सिराजुदोला फलासी के युद में हराया बकसर के युद में हराया पानी पत के युद में हराया या हल्दी गाटी के युद में हराया तो कौन से युद में लाड कलाईव ने सिराजुद अला को हराया हल्दी गाटी का जो युद है ये अकबर और महरना परताव के मद्दे हुआ था और ये हुआ था भई पंद्रासो च्छंतर में यानि अकबर जिसकी सेना का नेतर तो मान सिंग ने किया था ये हल्दी गाटी का युद था और ये कब हुआ था भी पंद्रासो च्छंतर में हुआ था बात करते हैं पानिपत के युद की तो पानिपत के तीन युद हुए थे पहला भी हुआ था दूसरा भी हुआ था और तीसरा भी हुआ था पहले में बाबर ने हराया इबराहिम लोदी को, दूसरे में अकबर ने हराया हेमू को, और तीसरे में एमदसा अब्दाली ने हराया मराठो को. तो ये तीनों ही युद काफी मेहतुपुन माने जाते हैं जो पानी पत में लड़े गए थे. इसके बाद में बकसर के युद की बात करते हैं तो बकसर का जो युद जीता था एक अंग्रेज अधिकारी जिसका नाम था हेक्टर मुनरो ने और ये जो युद है ये 1764 में हुआ और इस युद में हेक्टर मुनरो के दवारा तीन सेनाओं को डिफीट किया गया था एक तो बंगाल की सेना थी एक अवद की सेना थी और एक थी मुगलों के सेना। यानि तीनों सेना को हराया गया था किस के दवारा भी एक्टर मुन्रों के दवारां। पलासी का जो यूद है ये 1777 में लड़ा गया और इसमें जो लाड कलाईव है उसने नवाब सीराजु दोला को पराजित किया था तो इस क्यूसिन का सही आंसर कौन सा रहेगा भी ए रहेगा यानि बैटल ओप पलासी जो था वो यहां पर लड़ा गया था सीराजु दोला और कलाईव के मद्य है और इस यूद में लाड कलाईव था वो वीनर था एक्शल में इसी यूद के बाद में बारत में यदि अपने बात करें तो अंग्रेजी सामराज्य की स्थापना हुई थी यानि बारत में अंग्रेजी सामराज्य की जो स्थापना है वो इसी यूद के बाद हुई कौन से युद के बाद भी पलासी के युद के बाद ठीक है नेक्स्ट कुस्टन है वो अमंग दा फॉलोविंग फाउंडेड दा एसियाटिक सोसाइटी ओब बेंगोल इन 1784 इन में से किसने 1784 में एसियाटिक सोसाइटी ओब बंगाल की स्थापना की हैंडी वीवियन डेरोजियो ने दुवारका नाट टैगोर ने राजा राम मोन राए ने सर विलियम जोन्स ने बताईए इसमें से किसने स्थापना की हैंडी वीवियन डेरोजियो की बात करें तो य जनक माने जाते हैं यानि बंगाल में पुनर जागन का जनक कहते हैं भई हेंडी वीवियन डेरो जी योग। तो इसका सही आंसर इसमें D रहेगा अब यह जो Asiatic Society of Bengal क्या है इसकी स्थापना कलकता में हुई थी भई ठीक है और इसे वर्तमान में कोलकाता संग्राले के नाम से जाना जाता है यानि इसकी स्थापना कहां पे हुई थी कलकता में और परजेंट में इसे कोलकाता म्यूजिय यह ना उनका अध्यन करना पुरातात्विक चीजों का अध्यन करना बाद में क्या हुआ कि 1861 में अलेक्जेंडर कन्नीगम ने किसने भी अलेक्जेंडर कन्नीगम ने एक पुराततो विबाग की स्थापना की कौन से विबाग की पुराततो विबाग की स्थापना की और इस विबाग की स्थापना दिल्ली में की गई थी और इसके अद्यक्स बने थे अलेक्जेंडर कनीगम इसके पहले द्यक्स कुई थे अलेक्जेंडर कनीगम बाद में क्या हुआ कि 1904 में लाड करजन के समय एक विसो विद्याले अदीनियम आया था जिसके बाद में यहां पर पुरातत्तों स्रंक्षन एक प्रकार से अलग से यहां पर डिपार्टमेंट की सुरुवात की गई उसके बाद में यह जो पुरातत्तों विवाग था, इसके अद्यक्स थे जोन मार्सल, जब सिंदु सब्वैता की खोज हुई थी 1921 में, यानि जब सिंदु सब्वैता की खोज हुई ना 1921 में, तब इस archaeologist department के पेजिडेंट थे जोन मार्सल बाद में जब भारत को अदेक्स थे वो थे मार्टिमर विललर यानि पुराता तो इबादेक्स कोन थे भी मार्टिमर विललर थे जब भारत आजाद हुआ यह इसलिए याद रखने क्योंकि एसियाटिक सोसाइटी और बंगाल है यह पुराता तो आर्कियोलोजिस यह समन्दित तो इस क्यूस्टन का सही आंसर इसमें D रहेगा कौन सा रहेगा D रहेगा अगला कि उसने की विच इस दा फर्ष्ट हिंदी न्यूस्वेपर ओफ इंडिया यानि बारत का जो पहला जो हिंदी न्यूस्वेपर है वो इन में से कौन सा माना जाता है उडान आजाद विचार उदंड मारतंड या विच्या यदि अपने बात करते हैं तो बारत का सबसे पहला जो समाचार पतर था वो था बंगाल गजट यह मैंने आपको बताये भी था बंगाल गजट 1780 में ठीक है जेम सीकी के दवारा ठीक है यह पहला था कलकता से उसके बाद में पहला जो बारत का जो हिंदी समाचार पतर है उसकी अदियपन बात करें तो यह 1826 में आया था और इसे कलकता से परकासित किया गया था और इसके जो संपादक थे वो थे जुगल की सोर क्या नाम था जुगल की सोर और यह था उदंड मारतंड यह था इनका स पत्र माना जाता है और यह साफ ताइक था क्या था भी साफ ताइक था वैसे बारतिय समाचार पत्र जो की दैनिक था वो इंडियन मीरर था सबसे बहला कौन सा था इंडियन मीरर यह दैनिक था क्योंगि यह साफ ताइक था और इंडियन मीरर के लिए योगदान जाता है पर 22 बारत यानि इन में से मराठी पाक्सिक समाचार पत्तर 22 बारत किस ने शुरू किया दोक्टर बियार अम्बेटगर ने वीर सावर करने बिनोबा भावे ने या लोकमाने तिलक ने बताइए इन में से ये किसके द्वारा श्टार्ट किया गया था ये आपको बताना है इस क्युस्सन का सही आज़ु लोकमाने तिलक के तो समाचार पतर थे बया मराठा और केशरी वीर सावर करने लिखी थी बारत का पर्थम सोतंतरता संगराम जबकि बिनोबा भावे है न ये दरसल गांधी के पर्थम सत्यागराई माने जाते हैं और इनोंने एक आंदोलन भी चला डॉक्टर बियार अम्बेडगर ने क्या किया था कि 1924 में इन्होंने बंबई में काँपे भी बंबई में इन्होंने एक सभा बनाई थी वहिसकर्थ हितकारिनी सभा यही सभा का नाम क्या था भी वहिसकर्थ हितकारिनी सभा का इन्होंने गठन किया था 1924 में यह काँपर किय गया था भी बंबई में किया गया और ये जो सबा थी इसका मुख्या लक्से था छुआ छूद को दूर करना यहीं इसका मैन एम था ठीक है तो इसका सही आंसर इसमें ए रहेगा क्योंकि जब इस सबा का गठन किया गया तभी इन्होंने समाचार पत्र की शुरुआत की कौन स पॉलोविंग इंडियन रिवलेशन रिवलेशन कंटेम्टेट आंड रिवलेशन अगेंश्ट थे बृटीस विद्धा हैल्प ओव जर्मनी यानि बारतिय करांतिकारियों में से कौन थे जिनोंने जर्मनी के स्वयोग से अंग्रेजों के खिलाब सहसे विद्रों का विचा परफूल चाकी जो की बंगाल में करांति कारियों में जुड़े वे थे खुदिराम बोस के साथ ही तो थे ना परफूल चाकी ठीक है और बागाजतिन यह सही है भी बागाजतिन थे ना उन्होंने जर्मनी के सहयोग से यह करने क्योंकि जर्मनी और बेटेन में तो आपस में पर्थम विश्व युद के बाद में ही विवाद सलना था तो इसलिए किया था लेकिन ये सक्सेस नहीं हो पाई इसका सही आंसर इसमें कौन सा रहेगा? सी रहेगा इन विच ओव दा फॉलोविंग बैटल्स डिड मोलवी एमदुला साथ डिफीट दा आर्मी लेड बाई हेन्री लोरेंस यानि कौन सी लड़ाई में मोलवी एमदुला खाने हेन्री लोरेंस के नेतरतो वाली सेना को पराजी थी चिनट के युद में किया था नजब खट के युद में किया था किंतोर के युद में किया था सारा गड़ी के युद में बताइए इसका सही आंसर क्या रहेगा तो यदि अपने बात करते हैं एमदुल्ला खां की तो एमदुल्ला खां है न उन्होंने अंग्रेजों के खिलाब विद्रो किया था फैजाबाद में कहां किया था भी फैजाबाद और फैजाबाद को परजैंट में क्या कहते है अयोध्या कहते है युपी में पढ़ता है तो यहां पर इन्होंने नेतरतो किया मौलवी एमदुल्ला खां है उन्होंने इसाईयों के खिलाब जेहाद का नारा दिया था यहाद का नारा दिया था मौलवी एमदुल्ला खाने दिया था यह जो मौलवी एमदुल्ला खाएना उन्होंने चिन्नट के युद में जो युपी में पढ़ता है जो 1857 की करांती के समय हुआ तो इसमें हेन्री लोरेंस के नेतरतो वाली सेना है उसे पराजित कर दिया था याद रखना है कि इस युध का नेतर तो मौलवी एमदुल्ला सा नहीं कर रहे थे बलकि बरकर एमद ने किया था यान्ि बरकर एमद के दौरा इस युद का नेतरतो किया गया तो इसक्यूशन का सही момसर इसमें कौन सा रहेगा भी ए रहेगा कौन सा युद हुगा था यह चिन हट का युद हुग नेक्स्ट बीच ओव दा फोलोगिंग वोज नोट रिलेटेट टू दा रिवोल्ट अफ 1857 यानि इन में से 1857 के विद्रो से समंदित कोन नहीं था यानि कौन ऐसा था जो 1800 साउन की विद्रो से समंदित नहीं था ये आपको आंसर बताना है तो बताईए भी कुमर सिंग नहीं थे बगत सिंग नहीं थे बेगम हजरत मेल नहीं थी या मंगल पांडे नहीं थे यह आपको आंशर बताना है यह पना बात करते हैं कौमर सिंग की तो कौमर सिंग को बियार का सेर भी कहते हैं और इन Düatter तो किया था कहांसे बिहार में च्छी कैना हलाकि जगदीस पूर से किया था जो पर्जैंट में जारखंड में पड़ता है तो यहाँ पर इन्होंने करांती की नेतरतों किया बेगम हजरत महल की बात करें तो बेगम हजरत महल है न वो अवद के नवाब वाजिद अली सा की पत्नी थी वाजिद अली सा को चुंकि कैद कर दिया गया था तो इसलिए बेगम हजरत मैल ने अवद में नेतरतो किया था मंगल पांडे की बात करते हैं तो जो मंगल पांडे है उन्हों वो करांती के पहले सईद माने जाते हैं इन्होंने चरबी वाले कार्तुसों का विरोध किया था बेरकपूर छावने में जो बंगाल में है यह 157 से समंदित नहीं है क्योंकि बगत सिंग है वो एक्टिव है थे जब उन्होंने 1926 में नोजवान सबा का गठन किया बाद में यह चंदर सेकर आजाद के साथ जुड़ गए थे एचसरे संग्ठन से और 23 मार्च 1931 को इन्हें फासी दी गई तो यह 27 की करांती से समंदित नहीं थे तो सही आंसर इसमें कौन सा रहेगा भी बी रहेगा नेक्स्ट एकि ओन वूज कंस्टेशन दस दा प्रिजडेंट कन्वे एंड एड़जरन ओल सेसनों पार्लियम राष्ट्रपती किसके प्रामर से संसद के सभी सतर आयोजी तो स्थगित करते हैं अदेक्स के प्रामर से परदानमंत्री के प्रामर से परदानमंत्री और लोकसवा के विरोधी पक्स के नेता से या मंत्री प्रिजडेंट तो आपको पताए कि आर्टिकल 85 में क्या लिखा गया है कि राश्ट्रपती है न वो संसद का जो सत्तर होता है उसे आहुद कर सकता है और उसे समाप्त कर सकता है और साथ में लोकसबा को बंग भी कर सकता है तो ये आर्टिकल 85 में है लेकिन इसके लिए राश्रवती को कोन सला देंगे परदानमंतरी की सला से करता है कोन भी राश्टरवती कोन से आर्टिकल में उलेख है 85 एक्षिल में यादे अपन बात करते हैं तो वैसे संसद का सत्हर है ना वो बुलाता तो राश्रवती है लेकिन संसद का जो सत्तर है उसे संचालित कौन करते हैं भी लोकसबादेक्स या राज्यसबा के सभापती ठीक है संसद का सत्तर जो है न वो एक परकार से स्थगित है न वो तो करता है राष्टबती लेकिन संसद की जो कारवाई होती है सेसन की वो कौन स्थगित करते हैं लोकसवादेक्स और सभापदी ठीक है इसका सही आंसर इसमें बी रहेगा क्योंकि किसके प्रामर्ज से किया जाता है भी परदानमंत्री की प्रामर्ज से ठीक है मजदु दंडवदे मताये में 1965 में जो जनता पार्टि थी उसके देक्ष बने थे चंदर से कर कौन बने थे 12 Tylenसे कर 209 006 में 1967 जो शरकार बने थी वो किस के नेतरतों में बने थी मोराजी देसाई के नेतरतों में बने 3ब Iron말 एक्सिल में चंदर सेकर खुद भी परदान मंतरी बने थे और खुद परदान मंतरी बने थे 1990 में ठीक और यह फाइनेस मिनिस्टर ओफ इंडिपेंडिट इंडिया यानि जो कौन ऐसे थे जो सोतंतर बारत के पर्थम वित मंत्री रहे थे जग जीवन राम थे स्यामा परसाद मुखर जी थे सन मुगम सेठी थे या टिटी कशनाम चारी थे यह तो सविदान सभा से जुड़े वे थे स्यामा परसाद मुखर जी क्या थे भी उद्योग मंत्री थे और यह पहले मंत्री थे जिनोंने त्याग पतर दिया था मलब पहले मंतरी थे जिनोंने त्याग पतर दिया था जब ये संतुष नहीं होए थे मंतरी प्रिशद की बैठक से जगजीवन राम एना ये सरम मंतरी थे कौन थे भी सरम मंतरी थे कौन जगजीवन राम और सर्ण मुकम से ये थे कौन से वित मंत्री यानि बारत के पहले वित मंत्री यही माने जाते हैं सही आंसर सी रहेगा यानि उनीस सो सेन्तारिस में जब जो सरकार गठित हुई थी जिसमें परदान मंत्री जुआलना नेरू थे तो उसमें ये बारत के पहले वितमंत्री बने दे तो सही आंसर कौन सा रहेगा भी इसमें सी रहेगा इसका सही आंसर विच ओव दा फॉलोविंग आर्टिकल डील्स विद्धा सवसी डायरी पौवर्स ओव दा सुप्रीम कोट यानि सुप्रीम कोट को अनुसंगी सक्तियों से समंदित कौन सा 140, 143, 150, 138 जरसल लिखा गया है कि जो सुप्रीम कोट होता है न उसको यदि संसद चाहे तो अनुसंगी सक्तिया मलब और सक्तियां दे सक्तियां किसी भी कानुन के साथ उसे और सक्तियां परदान कर सकती है Supreme Court को हलांकि ऐसा नहीं हो कि वो जो सक्तियों वो सविधान का उलंगन करती हो अैसा नहीं हो तो यह लिका गए है कॉन से आर्टिकल में भी 140 में आर्टिकल 143 में काफी पर्टेंट आपको बता है इसमें प्रामर्स लेने का दिकार है, राष्टपती है ना वो प्रामर्स ले सकता है सुप्रीम कोर्ट से ये किसमें 143 में, तो इस क्युस्षन का सही आंसर इसमें A रहेगा, एक सो पचास से समन दीता है नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अनुच्छे दें 124 से लेकर 146 त इस क्युस्षन का सही आंसर इसमें A रहेगा, कौन से आर्टिकल में भी 140 नंबर आर्टिकल, ठीक है, नेक्ष्ट है, बारतिय सविदान के अनुसार किसके आदेस के बेगेर सर्वोच न्याले के नयदिस को पद से हटाया नहीं जा सकता, राष्ट्रपती, मानयवादी, पर पहले तो क्या होता है कि किसी को अटानओ ना नैदिस को, ठीक है, ना, तो उसमें परस्तावे ना संसथ के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, पस इतना है भी लोक सबा में तो 100 सदसियों का समर्ठन होना चाहिए, और राज्य सबा में कितने सदसियों का 50 का समर्ठन होना तो तीसरा होता है, जो कानूनी रूप से पारंगत हो ऐसा कोई व्यक्ति होता है, तो तीन सदस्य गामेटी यह जांच करती है, यह दोसकि यह दोसरी पाती है, तो दोनों सदनों में फिर दो त्याई बहुमत से परस्ताओ पारित करना पड़ेगा अब ये चीज़ें तो इसमें लिख ही नहीं है लेकिन परस्ताओ पारित होने के बाद में इसके लिए अन्यमत्य कौन देगा भी राष्टपति देगा राष्टपती की अनुमती के बाद में ही ऐसा किया जाएगा तो इसी लिए इस क्यूस्टन का सही अंसर कौन सा रहेगा भी ए रहेगा कौन सा राष्टपती विच इस कोल दा सोर उफ चाइना यानि चीन का दुख इन में से किसको बोलते हैं तिम हेन को वारलूम गो को होंग हो को खेपलान को बताए किसको इसमें चीन का सो कहते हैं ये आपको बताना है सही अंद तरसल चीन है न वहाँ पे जो बाड आ जाती है और बाड का जो कारण जो नदी इसमें बनती है वो जो नदी है वो कौन सी है वोंग हो ये जो नदी है वोंग हो इसे चीन का दुक कहते है ये जो होंग हो नदी है ये तिबत की जो पाड़ी है वहाँ से निकलती है ठीक है ना तिबत से ये निकलती है इसके बाद में ये जो नदी है ये दरसल गुजरती है लोईस नामक मरुस्तल से, एक मरुस्तल है कौन सा? लोईस डेजर्ट है, वहां से गुजरती है, और लोईस मरुस्तल के कारण इस नदी का जो रंग है न, वो पीला पड़ जाता है, यलो हो जाता है तो इस क्यूस्टन का सही आंसर इसमें कौन सा रहेगा? अगला क्यूस्टन है कि, वोट इस दा लोगेश रिवर इन यूरोप, फलोविंग थरो टैन डिफरेंट कंट्रीज, एंड ट्रेवलिंग फ्रोम दा बलेक फोरेश्ट तू दा बलेक सी? यानि यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है, जो दस अलग अलग देसों में बैती वी, काले वन से काला सागर तक यातरा करती है, कौन सी इसमें वोलगा है, एलबे है, राइन है, डेन्यूब है, बताएए इस क्यूस्टन का सही आंसर, इसमें सबसे बड़ी नदी तो नदी गुजरती है, ठीक है ना, दस देसों से गुजरने वाली डेन्यूब है, कौन सी है भी डेन्यूब, यानि ये दस देसों से गुजरती है, सबसे पहले ये जर्मनी से चलती है, और उसके बाद में ये लाश्ट में काला सागर में गिर जाती है, जर्मनी से चलकर कर कर क बाद में ये हंगरी में जाती है हंगरी के बाद में क्रोशिया भी जाती है फिर ये जाती है सर्बिया में सर्बिया के बाद में ये दरसल जाती है रोमानिया सर्बिया के बाद में कहा जाती है ये रोमानिया जाती है और उसके बाद में ये जाती है बुलगारिया में वेल्डोवा से आती है यूकरेन और यूकरेन से गिर जाती है काला सागर तो कितने देस होगे एक दो तीन चार पांच चे साथ नो दस ठीक है न तो यह दस देस होगे एक में से ये गुज़र, ठीक है, चार और छे दस से, काला सागर में गरती है, गो देस नहीं है, तो इस क्यूस्टन का सही आंसर डी रहेगा, डेन्यूब न दिये हो, नेक्श क्यूस्टन आपके सामने है, कि वेर आर ओपन ग्रास लेंड वैल्ड्स फांड, गास के खुले मैदान वेल्ड्स कहां पाए जाते हैं, उस्ट्लिया में पाए जाते हैं, अफरिका में पाए जाते हैं, एसिया में पाए जाते हैं, या अमेरिका में पाए जाते हैं, बताएए इसका सही आंसर क्या रहेगा, दरसल ये जो वेल्ड्स है ना, ये सम सितोसन गास होते हैं कैसे होते हैं सम सीथ पलस उसन सम सितोसन ग्रास होता है ये और ये जो है ना ये अफरीका में पाया जाता है यानि कहां पे पाया जाता है ये अफरीका में सम सितोसन गास इसका सही आंसर इसमें कौन सा रहेगा भी बी रहेगा यानि इसमें क्या है जिसका प्रियोग करते हैं एवांचित पोदों को नश्ट करने के लिए ये कीठनासक होता है ये एक मसीन होती है ये उर्वरक होता है या जैव इंदन होता है बताई इसका सही आंशर क्या रहेगा अब एवांचित पोदे समझ गए ना आप किसको बोलते खरपतवार को बोलते हैं जो खरपतवार होते हैं जो एवाँचित ये साक भी बोल सकते हैं इनने खरपतवार भी बोल सकते हैं और इनके दुवारा ही इनको नश्ट करने के लिए इसका प्रियोग किया रता है कि इसका हर्भी साइड का ठीक है यानि इसमें सही answer कीट ना सकरेगा, ए इस question का सही answer, उसके बाद में red data book कीजिए, rare document of any English species, यानि लुप्त जो पजातियां होती है, उनके लिए दुरलब दस्तावेज red data book होती है, तो उनमें क्या क्या होता है, वंस्पती होती है, या जीवजन्तु होते है, या अन्य जीवित जीवजन्त के लिए होती है, या सारे ही इसमें होते है, बताएए किसके लिए जो red data book है ना, इसमें आंकडे data है, वो डाले जाते हैं, तो red data book के यदि अपन बात करें, तो red data book है ना, यह दरसल IUCN के दवरा जारी की जाती है, किसके दवरा, IUCN के दवरा इससे जारी किया जाता है, यानि इसे कह सकते हैं हम, international union of conservation, ठीक है न, of nature, यानि इसे अंतराष्ट्रिये प्रकरती स्रंक्षन संग कहते हैं, तो यह जो संग है ना, इसे red data book यह जारी करता है, और इसमें सभी का उलेक किया जाता है, जाए बंस्पती है, जीवजन्तु, कोई भी जन्तु हो, स इसका सही answer इसमें कौन सा रहेगा, भी D रहेगा, यानि सभी के सभी इसमें क्या रहेंगे, भी सत्य रहें, ठीक है तो आज ये की class होई, तो एक बार सभी session को like share जरू कर दीजिएगा, और next session में सांदर परसनों के साथ फीर आएंगे, चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरू कर ले सबको बहुत बहुत दनेवाद, good night, सुबरातरी सबाख है